सफेद ताज, काला ताज, सब कुछ यहाँ पर मिलेगा आज मीनारों के, दीवारों के, राज से परदा, खुलेगा आज आपने सुना होगा, दुनिया में साथ अजूबे हैं अब देखिए, ताज के साथ अजूबे सबने सुनाई कहानी, कभी दादी, कभी नानी इन सारे मजदूरों का हाथ भी कटवाया था पर इस कहानी में थोड़ा जोल है माना जाता है जिस आर्केटेक ने ताज बनाया उन्होंने ही आगे चलकर लाल किले की नीव भी रखी उनका नाम था उस्ताद एहमद लहौरी ताज सी इमारत नहीं है पूरे जमाने में लेकिन भाया करीब 20 साल लग गए से बनाने में 1632 में शुरू हुई थी कंस्ट्रक्शन और आर्मीनिया, इटली, फ्रांस, टर्की जैसे कई देशों के कारिगरों ने काम किया था वाइट मकराना माबल आया जोदपूर से एजिप्ट, रश्या, चाइना और अफगानिस्तान जैसे देशों से लाए गए थे कीमती पत्थर आज पल्यूशन का असर ताज पर नजर आने लगा है इसलिए इसे दिया जाता है स्पा वो भी मुल्दानी मिट्टी से और हमारा दांच फिर से चमक उठता है हर रोज टूरिस्ट यहां आते हैं हजारों में केसे बता था? रांज छुपा है दीवारों मीनारों में दांच की चारों मिनारें बाहर की तरफ जुकी हुई हैं अगर किसी अर्थक्वेक की वज़े से यह गिरती भी है तो ताज को कुछ नहीं होगा और सुनिए सुबह सुबह ताज हल्के पिंक कलर का दिखता है शाम को मिल्की वाइट और चांदनी रात में यह हो जाता है ब्राइट सिल्वर मगर कहा जाता है शाजहां का एक और सपना था ऐसा ही एक ताज बने नदी के उस पार काले संगे मरमर से होता वो तैयार लेकिन ऐसा हो नहीं पाया क्यूंकि शाजहां के बेटे और अरंजेब ने उन्हें आगरा के किले में कैद कर लिया आज ताज महल के अंदर मुम्ताज महल और शाजहां की शान में बनी दो कबरे नजर आती हैं लेकिन ये उनकी असली कबरे नहीं हैं शाजहां और उनकी बेगम दुनिया की नजरों से दूर एक शान्त कमरे में दफन है जो दरसल गार्डन लेवल पर है इंडिया की ये शान करता सब को ये हैरान यू ही नहीं अजूबाय से कहते मेरी जान इट हैपन्स ओंडी इन इंडिया